हे गाइस welcome और welcome back to my YouTube channel. So guys I hope आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी आपके आने वाले यूके पीएससी और यूके ट्रिपल एस एग्ज़ाम्स को लेकर। तो दोस्तों, उत्तराखंड करंट अफेयर 2024 की सीरीज़ में हम उत्तराखंड ग्रीन टर्न magazine से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सभी को इन वीडियोस के माध्यम से समझ रहे हैं। तो आज हमारा पार्ट टू वीडियो है ग्रीन टर्न magazine का। इससे पहले हमने उत्तराखंड विंसर ईयर बुक 2024 के लेटेस्ट एडिशन को पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो उत्तराखंड की करंट अफेयर की जितने भी सोर्स मिल सकते हैं, उन सभी की वीडियोस आपको इसी प्लेलिस्ट में प्रोवाइड कराई जाएगी। तो आप वीडियो को ध्यान से देखना, ठीक है? तो कल की क्लास मिस हो गई थी तबीयत ख़राब होने के कारण से। आज से हम फिर से कंटिन्यू करेंगे। और एक और बात जो कि बहुत सारे लोगों ने कमेंट में मुझे सजेशन किया कि जो ये एमसीक्यू टाइप में क्वेश्चन बना रही हूँ, इससे अच्छा मैं सिर्फ एक लाइन में वन लाइनर की तरह आपको करंट अफेयर बताऊँ, ताकि वो जल्दी भी हो जाए, मेरा भी टाइम बचे, आपका भी टाइम बचे और आपके नोट्स भी फटाफट से तैयार होते रहें। तो ठीक है, अगले दिन से मैं ऐसा ही करने वाली हूँ। और आज ये देख लेते हैं हम एमसीक्यू के फॉर्म में, ये मैंने पहले से ही बना कर रखा था, तो आज हम इसको पढ़ लेते हैं। कल से आपके लिए करंट अफेयर के वन लाइनर नोट्स मैं तैयार कर लूँगी और उससे ये भी होगा ना कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं उसमें इंक्लूड कर पाऊँगी, क्योंकि एक दिन के सिर्फ ट्वेंटी ही क्वेश्चन हो पाते हैं, लेकिन अगर मैं सिर्फ वन लाइनर में करूँगी तो मुझे भी कम लिखना पड़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है थर्टी या थर्टी फाइव या फोर्टी के करीब हमारे करंट अफेयर के क्वेश्चन एक ही वीडियो में कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, पांचवा कुमाऊं महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो पांचवा कुमाऊं महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित किया गया? अल्मोड़ा में। ठीक है, अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में कहाँ तीन दिवसीय the the battles the Ganga festival का आयोजन किया गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऋषिकेश में। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी के द्वारा ऋषिकेश में the battles the Ganga festival का आयोजन किया गया, जो कि तीन दिवसीय रहा था। अगला प्रश्न है, देश की पहली neo metro train, important question है, नियो मेट्रो ट्रेन उत्तराखंड राज्य में कहाँ चलाई जाएगी? तो पहली नियो मेट्रो ट्रेन कहाँ चलाई जाएगी? देहरादून में चलाई जाएगी। और ये देहरादून से, देहरादून में तो चलाई जाएगी ही, साथ में ऋषिकेश और हरिद्वार में भी ये चलेगी। ठीक है, नियो मेट्रो ट्रेन, ठीक है, आपको याद रखना है, नियो मेट्रो ट्रेन उत्तराखंड में सबसे पहले देहरादून में चलाई जाएगी, फिर उसके बाद ऋषिकेश और हरिद्वार में भी ये चलेगी। साथ ही आपसे इससे जुड़ा एक क्वेश्चन है, पहला पॉड टैक्सी शुरू करने वाला हमारा कौन सा जनपद है? ठीक है, हरिद्वार है। तो हरिद्वार में सबसे पहला, हरिद्वार ऐसा जनपद है जहाँ सबसे पहले देश का पहला पॉड टैक्सी शुरू करने वाला जनपद ये बन गया है। पूरे देश का है तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, नोट जरूर कर लेना। अगला प्रश्न है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 में उत्तराखंड को पहला स्वर्ण पदक किसने दिलाया था? तो दोस्तों सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल कहाँ हुए ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये गोवा में हुए थे।
2023 में हुए। निखिल भारती ने कर्राटे में, देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए है, निखिल भारती ने कर्राटे में सबसे पहले हमारे उत्तराखंड को स्वर्ण पदक दिलाया। तो याद रखना स्वर्ण पदक किसने दिलाया था? निखिल भारती ने कर्राटे में। ठीक है, इकतीसवें राष्ट्रीय खेल कहाँ हुए भी पूछ सकते हैं, गोवा में हुए, कब हुए? 2023 में हुए। अगला प्रश्न है, नई दिल्ली में मेरे माटी मेरा देश के अंतर्गत एक भारत श्रेष्ठ भारत का भाव प्रतीक के रूप में अमृत वाटिका बनाई जाएगी। इसके लिए उत्तराखंड के किस स्थान की मिट्टी को चुना गया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि मेरे माटी मेरे देश के अंतर्गत जो ये एक भारत श्रेष्ठ भारत का भाव दिखाने के लिए प्रतीक के रूप में अमृत वाटिका बनाई जाएगी और इसके लिए उत्तराखंड के एक जनपद है, वहाँ की मिट्टी को चूज़ किया है, तो वो कौन सा जनपद होने वाला है? वो है देहरादून। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे उत्तराखंड हाईकोर्ट का रजिस्ट्रार जनरल नियुक्त किया गया है? तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा ऑप्शन सी, आशीष नैथानी को। ठीक है, आशीष नैथानी जी को उत्तराखंड हाईकोर्ट का रजिस्ट्रार जनरल नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में पहली बार फॉरेस्ट स्पोर्ट्स मीट का आयोजन कहाँ किया गया? तो उत्तराखंड राज्य में पहली बार फॉरेस्ट स्पोर्ट्स मीट का आयोजन 28 अक्टूबर से 30 अक्टूबर 2023 तक किया गया और ये कहाँ पर किया गया? ये टिहरी में किया गया, ठीक है, नई टिहरी में किया गया था ये। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड हाईकोर्ट के कार्यवाहक न्यायाधीश, कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मनोज कुमार त्रिपाठी जी को। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में कितने खिलाड़ियों ने प्रतिभाग लिया? तो उत्तराखंड की जो उत्तराखंड से सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में गोवा में 140 लोगों ने प्रतिभाग किया था, ठीक है। 140 खिलाड़ी हमारे उत्तराखंड से गए थे गोवा सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल के लिए। और साथ में अगर आपसे पूछे तो कि कितने खेलों में हमारे उत्तराखंड से खिलाड़ियों ने प्रतिभाग किया था, तो टोटल 18 गेम्स थे, 18 ऐसे स्पोर्ट्स थे जिसमें हमारे उत्तराखंड के खिलाड़ियों ने प्रतिभाग किया, ठीक है। 18 खेल, याद रखना 18 खेल और 140 खिलाड़ी वहाँ पर गए थे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में हाल ही में विद्यासागर नौटियाल पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? तो बताना है आपको द्वारिका प्रसाद सिंबल, डॉक्टर शोभाराम शर्मा, अनिल स्वामी थपलियाल या फिर बी और सी दोनों। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी और सी दोनों। डॉक्टर शोभाराम शर्मा जिनको साहित्यिक कार्यों के लिए और अनिल स्वामी थपलियाल जिनको सामाजिक कार्यों के लिए, तो इन इन दोनों क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्यों के लिए इनको यह पुरस्कार दिया गया है, डॉक्टर शोभाराम शर्मा और अनिल कुमार अनिल स्वामी थपलियाल, ठीक है।
अगला क्वेश्चन क्या है? चतुर्थ पैरा एशियाई खेल अक्टूबर 2023 में उत्तराखंड के किन खिलाड़ियों ने भाग लिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें नीलिमा, मनोज सरकार, मनदीप कौर, इन सभी ने भाग लिया था। ऑप्शन डी इसमें करेक्ट हो जाएगा। याद रखिएगा, पैरा एशियाई खेल अक्टूबर में हुए, जो कि चौथे नंबर के थे, और उत्तराखंड से इन तीनों ही लोगों ने भाग लिया था, मनोज सरकार, मनदीप कौर और नीलिमा ने। अब ये क्वेश्चन मैंने दोबारा से रिपीट कर दिया है, तो आगे देखेंगे। यंग उत्तराखंड सीनियर अवार्ड 2023 में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार किसे दिया गया? तो दिल्ली में ये पुरस्कार दिया गया यंग उत्तराखंड सीनियर अवार्ड 2023 में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बलराज नेगी को, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड टी ट्वेंटी महिला सीनियर टीम की कप्तान कौन बनाई गई है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा एकता बिष्ट को उत्तराखंड टी ट्वेंटी महिला सीनियर टीम का कप्तान चुना गया है, ठीक है, एकता बिष्ट। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2023 में यूके एप्पल फेस्टिवल, तो ये यूके एप्पल फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पर किया गया पूछा है। ऑप्शन दिए हैं आपको नैनीताल, हरसिल, भवाली या फिर गोपेश्वर। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हरसिल में। तो ये उत्तराखंड में पहली बार 2018 में ये फेस्टिवल मनाया गया था और अभी 2023 में ये हरसिल में मनाया गया है। पहले 2018 से इसकी शुरुआत हुई थी उत्तराखंड एप्पल फेस्टिवल की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की किस गुफा को अमरनाथ की तर्ज पर विकसित किया जाएगा? ऐसी कौन सी गुफा है उत्तराखंड में? तो यह गुफा है चमोली में टिम्बर सैन गुफा, चमोली के नीति घाटी में है ये टिम्बर सैन गुफा। यहाँ पर अमरनाथ गुफा की ही तर्ज पर इसको भी विकसित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के पहले चरण में उत्तराखंड के किन जिन आ, कितने जिलों को शामिल किया है? ये क्वेश्चन मैंने आपको उत्तराखंड करंट अफेयर सीरीज़ में पहले वीडियो में भी बताया था। तो इसमें हमने प्रधानमंत्री जी के द्वारा जो ये वो योजना चलाई जा रही है उसमें केंद्र सरकार की ये योजना है और इसमें चार जिलों को हमारे उत्तराखंड से लिया गया है। मैंने आपको इसकी ट्रिक भी बताई थी, ए बी सी पी। चारों ही ये जो ज़िले हैं वो कुमाऊं मंडल के हैं, अल्मोड़ा, बागेश्वर, चंपावत और पिथौरागढ़, ठीक है। ये चारों ज़िले क्या है? ए बी सी पी, ये कुमाऊं के ज़िले हैं और कुमाऊं के ज़िलों को ही लिया है विश्वकर्मा योजना के लिए, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में पहली बार 16 से 19 नवंबर 2023 के बीच चार दिवसीय पक्षी महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शंस आपके पास है देवलसाड़ी, आसन बैराज, हल्द्वानी, कोटद्वार। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा देवलसाड़ी में। उत्तराखंड में पहली बार हुआ है ये पक्षी महोत्सव, ठीक है, पक्षी महोत्सव जो कि चार दिवस का चला और ये हुआ देवलसाड़ी में। देवलसाड़ी कहाँ है? टिहरी में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, तेरह जिला तेरह डेस्टिनेशन योजना के अंतर्गत कुमाऊं की किस झील को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने हेतु चार सौ नब्बे पॉइंट नौ चार लाख की धनराशि आवंटित की गई है?
ये जो ये योजना है बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट करके इसको नोट कर सकते हैं, क्योंकि जो ये तेरह जिला तेरह डेस्टिनेशन योजना है, इसके अंतर्गत क्या होता है, हर ज़िले में आ, हर ज़िले में एक डेस्टिनेशन को चुना जाता है, उसको पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाता है, ठीक है। तो हर ज़िले में कोई ना कोई एक ऐसी डेस्टिनेशन होगी जिसको विकसित किया जाएगा। और यहाँ पर हमसे पूछा है कि कुमाऊँ की कौन सी ऐसी झील को लिया है जो कि पर्यटन स्थल के रूप में विकसित की जाएगी, तो कौन सी झील हो जाएगी ये? श्यामला झील, ठीक है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, श्यामला झील। आपको पता होगा श्यामला झील कहाँ है, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है, कहाँ पर है श्यामला झील, ठीक है। बाकी तो आपको पता ही है कहाँ पर है श्यामला झील का भी आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। और श्यामला झील के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता होगा वो आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अभी नेक्स्ट आपके लिए एक और क्वेश्चन मिलेगा। अगला क्वेश्चन क्या है, ओ डी एफ प्लस। अभी ये ओ डी एफ प्लस क्या है, open defecation free. Open defecation free plus में उत्तराखंड के कौन से ज़िले को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका हरिद्वार। अभी अगर मैं इसको आपको हिंदी में बताऊं तो आपको बहुत जल्दी याद आ जाएगा। ये क्वेश्चन हमने पहले भी कर लिया है अपने उत्तराखंड करंट अफेयर सीरीज़ में। उसमें मैंने आपसे बोला था कि उत्तराखंड का ऐसा कौन सा ज़िला है जो कि पूर्ण रूप से खुले में शौच मुक्त का प्रथम जिला बन गया है, तो वो है हरिद्वार। अब आपको याद आ गया होगा। अब अगर आपसे इस तरह से लिखा जाए कि ओ डी एफ प्लस, ठीक है, तो आपको याद रखनी है इसकी full form open defecation free, यानी कि खुले में शौच मुक्त, ऐसा कौन सा जिला है, तो हरिद्वार, ठीक है। अगर आपको ये याद नहीं रहेगा और बाई चांस इस तरह से लिखा आ गया वहाँ पर ओ डी एफ प्लस में कौन सा स्थान है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, इसको ध्यान में रखना, इसलिए इसका हिंदी मीनिंग भी लिख लेना, ठीक है। अब आपके लिए है कमेंट में जवाब देने के लिए एक क्वेश्चन, जो कि क्या है, देखिए, आयुष्मान भव अभियान के तहत चलाए गए सेवा पखवाड़े में सर्वाधिक पंजीकरण वाला जिला कौन सा है? ये आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है। और अगर आपको आंसर नहीं आता है तो आप गूगल से सर्च करिए, कहीं से भी पूछिए, कहीं से भी, टेलीग्राम से पूछिए, इधर से पूछिए, उधर से पूछिए, जिससे भी हो सकता है आप पूछिए, लेकिन इसका आंसर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखना। और इसके बारे में जितनी ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपके पास आपके पास तो आप उसमें लिखना, ठीक है। गूगल से सर्च करके भी लिखोगे तो भी लिखना, क्योंकि जब हम किसी चीज़ को सर्च करके ढूंढते हैं तो हमें वो चीज़ बहुत लंबे समय तक याद रहती है। आपको बताना है कि हमारे उत्तराखंड का कौन सा ज़िला है जहाँ पर सर्वाधिक पंजीकरण हुए, सबसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन कहाँ हुए हैं। आयुष्मान भव अभियान के तहत जो सेवा पखवाड़ा चलाया जा रहा है उस उसमें सबसे अधिक रजिस्ट्रेशन करने वाला ज़िला कौन सा है, ठीक है। और आपके लिए एक हिंट भी है, इन चार ऑप्शंस में से ही वो एक जिला है, ठीक है। ये आपका हिंट रहने वाला है कि ये चार ज़िले में ही वो एक जिला है जो कि इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं और कल से आपको वन लाइनर नोट्स देखने को मिलेंगे। इस तरह से एमसीक्यू के फॉर्म में नहीं होंगे। और आप मुझे सजेशन करना कि क्या आपको वन लाइनर नोट्स वाले ही करंट अफेयर चाहिए या फिर आपके लिए ये एमसीक्यू टाइप बनाकर आपको ज़्यादा इससे हेल्प मिल रही है। प्लीज़ ये बात मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।